कोरोना वाइरस मामारी के कारण पूरे देश में चल रही लॉकडाउन की इस्तिथी बनी हुई है और इस दोरान कई लोगों को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ रहा है जिसके कारण वे आर्थिक तंगी से जूज रहे हैं चुकि फिल्म और टीवी की शूटिंग पिछले दो महीनों से रुकी हुई है इसलिए तिहारी मजदूरों से लेकर कई ऐसे कलाकार हैं जो इस वक्त आर्थिक तंगी से काफी परेशान हैं मंगलवार को टीवी शो बेगु सराय के एक मशूर एक्टर राकेश करीकर ने फेस्बुक पर वीडियो के माध्यम से लोगों से भावनात्मक अपील की और वो उनकी आर्थिक मदद करें इस बात के बारे में भी उन्होंने कहा ताकि वो अपने घर पंजाब लौट सकें देखिए जरा ये वीडियो दोस्तों नमस्ते साथशिय का मैं राजेश कारीक आर्टिस्ट हूँ आई होब कि बहुत सारे मेरे साथी दोस्त पहचानते होंगे मुझे बात यह है कि कर शर्म करूंगा तो ये जिन्दगी बहुत भारी पढ़ने वाड़ी है मुझे लग रहा है बस इतनी गुजारिश करना चाहता हूं आप लोगों से के मुझे मतद की बहुत सक्स जरूरत है हालाद बहुत ही नाजुक बने हुए हैं हमारे मुंबई में फैमिली के साथ रहता हूं मंदर्वा सोना साल से वैसे भी कावेज प्राइम से खाली था मैं और अब तो दो तीन महीना होगे कि हालत बहुत जादा खराब हो रही है अब लोगों से बस इतनी है एक हमबर रॉक्वेस्ट है के पहले ही 300 400 500 इटा है तो इसके बद्द करेंगे तो क्योंकि शूटिंग कब स्टार्ट हो कब ना हो कुछ पता नहीं है और मुझे काम मिले कम मिले ना मिले कुछ पता नहीं है लाइफ ठीक्तब प्रॉक्सी हो गई है कुछ समझे नहीं है आप जीना चाहता हूँ हार रही हाट जोड़के आप से परस्टे के बड़ी 300 400 500 कितरह भी करें ताकि मैं पंजाब वापिस जाना चाहता हूँ जाके कोई लोकुल हो पूटा मुटा काम शरू करोगा एक्ट के जब होगा तो वक्त तो वक्त तेह करेंगा तीस पीस है